हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के कोर्स बीए वोकेशनल स्टडीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में बीए वोकेशनल स्टडीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं तो क्या Eligibility Criteria ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आपके पास दो कॉम्बिनेशन है, चाहे आप कॉम्बिनेशन वन चूज़ कर लीजिए, चाहे आप कॉम्बिनेशन टू चूज़ कर लीजिए। अगर आप कॉम्बिनेशन वन चूज़ करते हैं तो आपको एक लैंग्वेज टेस्ट देना पड़ेगा। लिस्ट ए से आप कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। दो सब्जेक्ट आपको लिस्ट बी वन से चूज़ करने हैं और एक सब्जेक्ट आपको चूज़ करना है, चाहे तो बी वन से चूज़ कर लीजिए, चाहे बी टू से चूज़ कर लीजिए। लेकिन, लेकिन चार टेस्ट टोटल हो गए। लेकिन ये बात आपको ध्यान रखना है, दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ ने साफ मेंशन किया है, आप जो सब्जेक्ट चूज़ करें वो आपने क्लास ट्वेल्थ में ज़रूर पढ़े होने चाहिए। यानी आपको कह तो दिया गया सब्जेक्ट चूज़ कीजिए, लेकिन आपको ये भी बोल दिया गया कि आपको वही सब्जेक्ट में टेस्ट देना है जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं। अभी मैं आपको सारे पॉइंट्स दिखाया था। तो पहला पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अगर आप कॉम्बिनेशन टू चूज़ करते हैं तो वही एक लैंग्वेज टेस्ट, एक सब्जेक्ट आपको चूज़ करना है, कोई सा भी चूज़ कर लीजिए, लिस्ट बी वन से लिस्ट बी से, और एक जनरल टेस्ट। ध्यान रखना है यहाँ पे आपको दो सब्जेक्ट बी वन से चूज़ करने ही पड़ेंगे अगर आप कॉम्बिनेशन वन चूज़ करते हैं तो। अगर आपने बी वन से एक ले लिया और बी टू से दो ले लिया, आपका फॉर्म्स जो है कैंसिल हो जाएगा। और ये सारे कॉलेज हैं जो कि वोकेशनल स्टडीज़ के लिए हैं, ठीक है। चलिए अब मैं आपको जो है दिखा देता हूँ कि list B one, list B two और लिस्ट ए आपकी ये कहाँ पर है, ये सारी लिस्ट इसमें, ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि रिक्वायरमेंट। ये रही लिस्ट है जिसमें से आपको क्या करना है, लैंग्वेज चूज़ करनी है। ये रहा लिस्ट बी वन और लिस्ट बी टू, ठीक है। यहाँ से अगर आप कॉम्बिनेशन वन फॉलो करते हैं तो दो सब्जेक्ट आपको चूज़ करनी है और एक सब्जेक्ट आप बी वन से चाहें बी वन से चूज़ कर लीजिए, बी टू से चाहें बी टू से चूज़ कर लीजिए, ठीक है। और ये कहाँ मेंशन है कि आपको क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट ही चूज़ करने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में आप पॉइंट नंबर थ्री रीड कीजिए। Candidate must appear in CUET in only those subjects in which he or she has passed class twelfth, ठीक है। तो सारी इन्फॉर्मेशन प्रोस्पेक्टस में मेंशन है। इस प्रोस्पेक्टस को आप दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ की साइट से जो है डाउनलोड कर सकते हैं और आप हमारे इंस्टाग्राम के पेज और टेलीग्राम पेज से भी आप, आप इस पीडीएफ को जो डाउनलोड कर सकते हैं। Link आपको सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ठीक है। Thank you.